तो अब आप एक बात समझो कि रिवल में आता क्या है। देखो सिंपल सी बात है, समय के साथ साथ एसेट और लायबिलिटी में जो चेंजेस आते हैं ना, उनको बस आप यहाँ पे लिखते हो, है ना। अगर मैं बात करूँ डेबिट साइड की, बहुत अच्छे से बात समझना मेरी, डेबिट साइड में सारे लॉसेस लिखे जाते हैं। लॉसेस क्या है अभी सब समझाऊँगा मैं डिटेल में। और क्रेडिट साइड में लिखे जाते हैं सारे प्रॉफिट्स, ठीक। बिल्कुल नॉर्मल समझो, बिल्कुल रियल लाइफ से रिलेट करके चलना कि हम क्या करने वाले हैं। फायदे फायदे एक तरफ लिख लेंगे, घाटे घाटे एक तरफ लिख लेंगे, ठीक। क्योंकि भाई जरूरी थोड़ी ना कि एक ही चीज में फायदा या घाटा हो, अलग अलग चीजें हो सकती है, फायदे फायदे ज्यादा हो सकते हैं, घाटे घाटे भी हो सकते हैं, तो सबको एक सामूहिक रूप से देख के बांटना पड़ेगा ना मिला के। बात समझ में आ रही है? इसलिए हम अकाउंट का यूज करके सब उसमें लिख देते हैं, फिर एक फाइनल या तो प्रॉफिट या तो लॉस ऐसा निकालते हैं और उसको फिर बांट लेते हैं, ठीक है। आगे सुनना, गेन क्या क्या है, मतलब पार्ट ये जो रिवल अकाउंट है इसमें क्रेडिट साइड में क्या क्या आता है, फायदा आप किसको बोलोगे, ध्यान से सुनना। अबे कोई एसेट की वैल्यू अगर बढ़ जाए, कोई भी एसेट, जमीन हो, बिल्डिंग हो, स्टॉक हो, अगर उसकी वैल्यू बढ़ जाए तो फायदा है, ठीक है, तो वो आप क्रेडिट में लिखोगे। अगर कोई लायबिलिटी घट जाए, मान के चलो कि मेरे को किसी क्रेडिटर को एक लाख रुपए देना था, मर गया साला, वहाँ पे एक लाख रुपए का हो गया फायदा, तो ये भी क्रेडिट साइड आता है, लायबिलिटी घट जाना फायदा, ठीक। ऐसे ही कोई एक ताजी ताजी नई एसेट का पता चला, क्या पता चला कि अरे बाप रे ये भी एसेट थी क्या हमारे धंधे में, they are called unrecorded asset. Business में ऐसी एसेट जो आपको आज पता चला कि ये भी एसेट थी, चलो चलो लिख लेते हैं, तो ये फायदा है, राइट। सो ये भी एक फायदा है। तो ये तीनों चीजें, एसेट्स का बढ़ना, लायबिलिटी का घटना, और कोई अनरिकॉर्डेड लाइब, कोई अनरिकॉर्डेड एसेट जो अभी तक तो पता नहीं थी कि ये है करके, ये सारी चीजें क्रेडिट साइड में लिखी जाती है, ठीक है। उसके अलावा डेबिट की साइड की बात करें, लॉस की अगर हम बात करें, तो अगर एसेट घट जाए तो घाटा है भाई, सो सैड। लायबिलिटी बढ़ जाए, आपको किसी को एक लाख रुपए देने तो कोई आया आपके माथे पे कट्टा रखा, बोले नहीं तीन लाख रुपए, तो दो लाख का घाटा हो गया ना, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे आप क्या देखते हो, इंक्रीज डिक्रीज, मतलब घाटा कितना हुआ, पहले कितना था और अब कितनी वैल्यू होगी, जो डिफरेंस होता है वो देखते हो। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने सात सत्तर हजार वाली जमीन जब सात लाख की हुई थी तो मैंने सात लाख का फायदा बोला क्या भाई? नहीं ना, मैंने क्या बोला, छह लाख तीस हजार का फायदा। तो डिफरेंस देखा जाता है, राइट। तो यहाँ पे जैसे वो, वो एक क्रेडिटर जिसको मेरे को एक लाख रुपए देने, तो कट्टा रखा मेरे माथे, बोले नहीं तीन लाख दे, तो मेरा घाटा कितना है? अबे एक लाख तो पहले से लायबिलिटी मानना था, अब तीन लाख हो गई, तो दो लाख मेरा घाटा कहलाएगा कि दो लाख और अब मुझे देने पड़ेंगे। बात समझ में आ रही? तो डिफरेंस देखा जाता है, अगर आपकी एसेट्स घट रही है तो घाटा, लायबिलिटी बढ़ रही तो घाटा। और अचानक से पता चला कोई ताजी ताजी लायबिलिटी, तो क्या घाटा है और क्या, मतलब लाइक आपको पता लग रहा था कि ऐसा किसी को पैसे नहीं देने, कोई आया बोले हाँ भाई क्या हुआ पैसे देने, पता ही नहीं था किसको पैसे देने, घाटा हो गया। ठीक, तो ये तीनों चीजें डेबिट साइड में लिखी जाती है रिवैल्यूएशन अकाउंट की। सो, तो ये होता है रिवैल्यूएशन अकाउंट। बड़ा सिंपल सी बात आप समझना कि जो भी एसेट बढ़ रही है, जैसे फॉर एग्जांपल फर्नीचर बढ़ रहा है पाँच हजार रुपए से, तो फर्नीचर बढ़ रहा है, एसेट बढ़ रही है, फायदा पाँच हजार, यहाँ लिख दो फर्नीचर। ठीक, फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूं कि creditors of two thousand are not likely to arise, मतलब दो हजार रुपए के क्रेडिटर पैसे ही नहीं मांग रहे, लाइबिलिटी घट गई, फायदा, तो क्रेडिटर भी दो हजार रुपए के क्रेडिट साइड जाएँगे। ठीक है, सेम तरीके से जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूं कि a repair bill outstanding was not recorded, पैसे देना बाकी है, रिकॉर्ड ही नहीं किया, देना है पैसे, घाटा है, लाइबिलिटी बढ़ रही है आपकी। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो भी रिपेयर बिल पांच सौ रुपए का था फॉर एग्जाम्पल, तो ये पांच सौ रुपए आपने लिख दिया। ठीक है, तो ये लिख दिए मैंने पांच सौ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस के नाम पे। तो यार जब मैंने ये तीनों चारों चीजें लिखी तो मुझे क्या पता चला कि अरे सात हजार के फायदे, पांच सौ रुपए का घाटा। तो ओवरऑल आपको क्या समझ में आ रहा है कि अरे यार हमको फायदा हो रहा है छह हजार पांच सौ रुपए का। तो नॉर्मली ये जो फायदा है, अब एक बार बता ये क्यों निकाले थे अपन ने, ताकि कल की किचकिच से बच जाए, अभी ही बांटो और खत्म करो। इसलिए ये जो रिवल का प्रॉफिट होता है ये हमेशा ओल्ड रेशो में बांटा जाता है और ओल्ड पार्टनर को बांटा जाता है। तो ये जो साढ़े छह हजार रुपए का प्रॉफिट होगा, ये जितने भी पार्टनर होंगे, ए हो या बी हो या ए बी सी तीनों हो, मतलब लाइक ओल्ड पार्टनर को ओल्ड रेशियो में ये साढ़े छह हजार पट के खत्म हो जाएँगे। सो गाइस ये तो था रीवैल्यूएशन का एक क्विक कॉन्सेप्ट, बट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इससे रिलेटेड पांच इजी, पांच मॉडरेट और पांच टफ ट्रांजैक्शंस सीबीएसई बोर्ड्स के हिसाब से मैं नेक्स्ट वीडियो में कराने वाला हूं, जो वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। सो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। See you soon in the next cabin.